आप सभी लोगों का सनातन धर्म के जो भी अनुयायी हैं, जो अपने को हिंदू कहते हैं, आज स्पेशली ये वीडियो उन लोगों के लिए और उनकी बालिकाओं को बनाई गई है। इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों से एक विचार साझा करूंगा, एक जानकारी आप लोगों को देने जा रहा हूं कि यदि हिंदू जो हिंदुत्व की बात करते हैं, यदि उनको अपने हिंदू धर्म ग्रंथों की ही जानकारी नहीं है तो किसी मुद्दे पर किस तरह से विचार विमर्श कर सकते हैं, समीक्षा कर सकते हैं। तो इसी के लिए कुछ मेरे पास में सवाल आए थे, प्रश्न आए थे और उन लोगों ने मेरे से पूछा था कि गुरुदेव जो है हिंदुओं के लिए भी कोई एक रास्ता, एक संस्कृति के ऊपर कोई सुझाव दीजिए। तो आज मेरा सुझाव यह है कि जो हिंदू बालिकाएं हैं और वो बालिकाएं जब तक कि नारी का उत्थान नहीं होगा, अब आप लोग कहेंगे कि हिंदुओं में नारी का उत्थान हो रहा है, कोई इंजीनियर बन रही है, कोई डॉक्टर बन रहा है, कोई डांसर बन रही है, कोई सिंगर बन रही है, <clears throat> ये तो नाम और दाम कमाने के लिए है। मैं इसमें कहना चाहूँगा, इससे तो आपका नाम होगा और दाम कमा लेंगे, ये तो आपका व्यक्तिगत हॉबीज़ हो गई, ये पर्सनल हॉबीज़ है आपकी, पर्सनल वर्किंग है, प्रोफेशनल है आप। लेकिन आपके लिए हिंदू धर्म ग्रंथों की कुछ भी जानकारी नहीं है। आ, कुछ इस्लाम धर्म के अनुयायियों के साथ में एक बार मेरी बातचीत हो रही थी, तो उन्होंने बताया कि महाराज आचार्य जी, जहाँ से मुझे ये जानकारी प्राप्त हुआ, तो उनके लगभग जो है, ऐसा मेरा जो अनुसंधान हुआ उनसे बात करके कि जो गांव देहात में मुसलमान लोग रह रहे हैं, वो कम से कम उनकी सत्तर परसेंट लड़कियां कुरान शरीफ को पढ़ती हैं, चाहे वो किसी मौलवी से पढ़ें, मदरसे में पढ़ें, मदरसा नहीं है मौलवी से पढ़ें, मस्जिद में पढ़ें, अब मस्जिद भी नहीं है तो उस गांव में जो कोई नई बहू आती है, नई लड़की आती है शादी हो करके, तो वो जो सीख करके आती है तो वो अन्य लड़कियों को सिखाने का काम करती है, कुरान शरीफ पढ़ाने का काम करती है। और इससे क्या है, वो सत्तर परसेंट लोग करीब करीब वो गांव की लड़कियां शिक्षित हो जाती हैं, उन्हें धर्म के, धर्म ग्रंथ की जानकारी हो जाती है।
लेकिन <coughs> लेकिन शहर की जो हैं वो लगभग नब्बे परसेंट ये रेशियो निकल के आया है। अब आप बताइए कि क्या हिंदू समाज में कोई अपने, कोई माता पिता अपनी बहन बेटी के लिए क्या गीता पढ़ने की सलाह देता है कि तुमको कम से कम महायोगी कृष्ण के द्वारा जो बनाई गई है उस गीता का अध्ययन करना चाहिए, उसके विचारों को अपने जीवन में धारण करना चाहिए। आप लोगों को पता नहीं होगा, अल्बर्ट आइंस्टीन ने अल्बर्ट आइंस्टीन ने जो वैज्ञानिक हुए हैं विदेश के, उन्होंने जब गीता को पढ़ा पहली बार तो उन्होंने अवाक रह गए। उन्होंने एक ही बात कही कि यदि भारत में जिस विषय पे मैं सोच रहा हूँ, कल्पना कर रहा हूँ, जिस विषय पे मैं कल्पना कर रहा हूँ, सोच रहा हूँ, वो ऑलरेडी गीता में वो है उसका वर्णन। जिस भौतिक विज्ञान के ऊपर, गति विज्ञान के ऊपर, पदार्थ की अवस्थाओं के ऊपर जो उनका चिंतन चल रहा था थ्योरी बनाने से पहले, तो वो जो है ऑलरेडी इसमें गीता में संकेत दिया हुआ है। तो गीता एक बहुत अच्छा एक मनोवैज्ञानिक और धार्मिक ग्रंथ है। इससे आप अपने जीवन के लिए संयमी बना सकते हैं और शिक्षित बना सकते हैं, जीवन जीने की कला है। हालांकि इसके जो वास्तविक अर्थ है वो जो इसका मंथन करता है एक अच्छा विद्वान है और अनुभव भी रखता है, क्योंकि बिना योग की साधना किए कोई गीता के मर्म को नहीं समझ पाएगा, यह सत्य है। लेकिन जितना भी अर्थ आपको समझ में आएगा, जितना भी सेंस समझ में आएगा, उसको आप धारण करें और उसे अपने जीवन में, अपने विचारों में, अपने मन को साधने में, अपने जीवन शैली को सुधारने और संवारने में उसका आप उपयोग कर सकते हैं। तो आज का मेरा जो संदेश है वो यही है कि आ, हर माता पिता का यह कर्तव्य है, आपकी लड़कियां डॉक्टर बन रही हैं, इंजीनियर बन रही हैं, सब कुछ बन रही हैं, लेकिन कभी तुम्हारी लड़की या तुम्हारा लड़का ने गीता उठा के देखता है, अगर एक श्लोक, एक अध्याय कुछ भी पढ़े तभी उसके जीवन की सार्थकता है। एक रोचक तथ्य यह है, आप लोगों को पता नहीं, doctor A P J Abdul Kalam जब पायलट बनने के लिए देहरादून गए थे तो वहाँ ऋषिकेश में नीचे जब लौटे वहाँ से वो फेल हो गए, क्योंकि उनकी लंबाई नहीं थी, पायलट बनने के लायक नहीं थे। तो एक महात्मा जी के आश्रम में ठहरे थे, तो महात्मा जी से उन्होंने अपनी बात रखी, तो उन्होंने कहा तुम पायलट बनने के लिए पैदा नहीं हुए हो, इससे भी आगे जाओगे। तो महात्मा जी से प्रभावित होकर अब्दुल कलाम जी के जीवन का नियम था, गीता को भी और कुरान को भी वो रोज़ाना एक बार ज़रूर पढ़ते थे, चाहे वो थोड़ा ही पढ़ें, कुछ ही आयतें पढ़ें या गीता के सूत्रों को पढ़ें, श्लोकों को पढ़ें।
तो मेरा सुझाव है कि गीता को बिना समझे, बिना धारण किए हिंदू बालिकाएं, हिंदू बालक, वैसे तो ये पूरी मानवता के लिए है, लेकिन मैं स्पेशली जिसने भी सवाल किया है, जिस समुदाय से सवाल आया है, उसके लिए मैं ये सुझाव दे रहा हूँ कि आप लोगों के लिए गीता का अध्ययन करो, जिससे कि आपको आत्मा से संबंधित, परमात्मा से संबंधित, भक्ति से संबंधित, योग से संबंधित, कर्म योग से संबंधित, ध्यान योग से संबंधित और प्राणायाम से संबंधित जानकारी प्राप्त हो। और जहाँ पे आपको कोई उलझन जैसी आ रही हो, आप वहाँ पर किसी अच्छे आचार्य और गुरु से संपर्क कर सकते हैं। मेरा दावा है, जो गीता का अध्ययन करने वाला होता है, यदि वो छः माह एक साल इसका अध्ययन कर ले तो उसकी बुद्धि का विकास बड़ा तेज हो जाता है और उस असाधारण प्रतिभा उसके अंदर जन्म लेती है और जो भी उसका उद्देश्य है सामाजिक जीवन में, सांसारिक जीवन में, वो निश्चित रूप से उसको प्राप्त हो जाएगा अपने लक्ष्य के लिए। तो मेरा इसी यही सुझाव और संदेश आप लोगों के लिए है, हिंदू भाइयों के लिए है, हिंदू संस्कृति से जो जुड़े हुए अपने को हिंदू मानते हैं, हिंदुत्व से जोड़ना चाहते हैं, केवल दाएं बाएं भागने से, मंदिरों में जाने से जब तक आपके लिए धर्म की शिक्षा नहीं है, सब कुछ बेकार है। क्योंकि मंदिरों में आप केवल भीख मांगने जा रहे हो, भिक्षा मांगने जा रहे हो, तुम्हें अपना ज्ञान नहीं है। यदि अपना ज्ञान जानना चाहते हो, अपने जीवन से जुड़ी हुई जानकारियाँ और महायोगी कृष्ण के माध्यम से, संकेत के माध्यम से, उनके संदेश के माध्यम से जानना चाहते हैं, तो निश्चित रूप से आप लोगों के लिए गीता का अध्ययन करना चाहिए और एक दूसरे को सुनाना चाहिए, भले ही वो पंद्रह मिनट का ही टाइम क्यों ना हो, ताकि आपका ये सांसारिक जीवन, छात्र जीवन और व्यवसायिक जीवन व पारलौकिक जीवन आपका सुधरे और संवरे, क्योंकि वो महायोगी कृष्ण की वाणी है। गीता में कोई कथा नहीं है, कथा से पार, भाव से पार जाने की एक प्रक्रिया है, संदेश है, सुझाव है। मेरा इसी आपके इसी सुझाव और संदेश के साथ में मैं आपसे विदा लेता हूँ और आप लोग जो हैं इसको फॉलो करें और अपने जीवन को सजाएं और संवारें। धन्यवाद। ओम।